तो आज मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको ऐसे सूपर इजी और सिम्पल और इफेक्टिव अभ्यास सिखाऊंगी जिनको की आपको निरंतर करते रहना हैं इन अभ्यासों को अगर आप करते हैं तो इससे आपको बहुत से लाब मिलेंगे और वो लाब कौन-कौन से हैं गर्दन का दर्द, कंधों का दर्द, बैक पेन की समस्या ये तो दूर भागेंगे ही भागेंगी इसके अलावा पूरे शरीर का जो ब्लड सर्कुलेशन है वो इ प्रेंदन होगा साथ ही उन लोगों के लिए हाइली बेनिफीशियल है जो हमेशा ओफिस में बैटके या कुर्सी में एक जगह पर बैटके काम करते हैं ये सिरेंट्री लाइस्टाइल है तो उसकी वज़ह से बहुत जादा मूव नहीं करते हैं कि जगह पर बैठे-बैठे राहत मिलेगी इन अभ्यासों को जब आप करते हैं तो ना सिर्फ गर्दन कंधे और बैक पेन बलकि आपकी पूरी के पूरी चेस्ट रिजन बहुत अच्छी तरीके से स्ट्रेच होती है जिससे हार्ट और लंग्स वेंटिलेट होते हैं और पेट पर जेंटली दबाओ होन अब जान लीजिए सावधानिया ऐसे लोगों को इन अभ्यासों को नहीं करना हैं जिनकी कि अभी तबेत खराब है या कि अभी कोई recent abdominal surgery या कोई back की surgery हुई है वो अभ्यास ना करें कंधों की surgery हुई है वो अभ्यास ना करें अगर आप pregnant महिला हैं अगर ऐसी लड़किया या तीसरे दिन इन अभ्यासों को completely avoid करें क्योंकि इन अभ्यासों को आपको पेट के बल लेट करना होगा तो वीडियो तो बहुत ही जादा लाबदायक और helpful होने वाली है तो आप सभी से request है वीडियो को देखते देखते चैनल को subscribe करने जी अभी भी 70% ऐसे लोग हैं जो वीडियो तो देखते हैं लेकिन चैनल को subscribe अभी भी नहीं किया है तो तुरन चैनल को subscribe करके इस परिवार का अटूट हिस्सा बन जाएए और नीचे जो घंटी का निशान है अगर आप उसको दबा देंगे ना तो जब भी मैं वीडियो डाला करूंगी उस वीडियो को notification आपके mobile laptop पर मिल जाएगा आपको सबसे पहले ताकि आप मेरी कोई भी वीडियो मिस ना किया करे नमस्कार दोस्तों मैं शहीदा आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने YouTube चैनल योगा विज शहीदा में दोस्तों कैसे हैं आप सभी तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा क्योंकि वीडियो के अंत में मैं आपको बताने वाली हूँ एक बोनस टिप तो आईए आज के दिन का सबसे पहला अभ्यास करते हैं जो की वाम अप तो ही है वाम अप के साथ साथ ये हमारे एक एक वर्टीब्रा की जो टेंशन है ना उसको इस तरीके से चूम अंतर करेगी गर्दन पर भी इफेक्ट आएगा, कंधो पर भी इफेक्ट आएगा, पेट पर, छाती पर, स्पाइनल कॉर्ड पर, कमर पर, हिप्स पर, थाइस पर आएगा इसका नाम है, जनरली आप इसे cat and couch प्रच के नाम से जानते हैं या मरजर या आसन और बिटिल यासन के नाम से भी जानते हैं तो सबसे पहले आप इस तरीके से table top position पे आ जाएगे table top position पे जब मैं हूँ तो देखिए मेरे दोनों घुटनों के बीच में कमर जितना फासला है और दोनों हथेलियों के बीच में अपने shoulder level जितना फासला है ये भी आप notice कर रहे होंगे कि मेरी wrist, मेरी elbow, मेरे shoulder ये सारे एक line में है और मैंने अपनी body को बहुत relax किया हुआ है, stable कर रखा है इस तरीके से अब सांस लेते हुए अपनी पूरी की पूरी पेट की मांस, पेशियों को मैंने ढीला छोड़ दिया है और chest को मैंने नीचे की तरफ, floor की तरफ push किया पूरी की पूरी spinal cord को मैंने arch किया और chest की तरफ देखने की कोशिश कर रही हुँ, जिससे गर्दन के opposite बहुत अच्छा stretch आए इस तरीके से सांस छोड़ते हुए अपनी पेट की मांस, पेशियों को मैंने अंदर की तरफ pull किया है और पूरी की पूरी एक एक vertebra को मैंने छट की तरफ खीचा rounded कर दिया अपनी spinal cord को और अपनी नेवल रीजन की तरफ देख रही हुँ, ऐसे सांस लेते हुए पेट की मांस, पेशियों को धीला छोड़े look up towards the ceiling, ऐसे और सांस छोड़ते हुए look towards your navel region, ऐसे inhale सांस ले रहे हैं, spinal cord को पूरा धीला छोड़ दिया यह हो गया cow stretch इस तरीके से, सांस छोड़ते हुए cat stretch इस तरीके से, बिटिल्यासन और मरजर्यासन, ऐसे, तो इसका अभ्यास कम से काम 10 से 15 बार आपको करना है, और फिर आप इसका effect देखेंगे कि आपकी spinal cord में कितनी अच्छी flexibility डेवलप हो गई है, जो आपको हलका हलका pain बना रहता है ना, वो pain भी नहीं बनेगा, और साथी गर्दन, कंधे और पूरी के पूरे पेट की मान स्पेशियों पर भी इसका बहुत अच्छा effect आएगा, तो इसका अभ्यास सास लिया, और सास छोड़ा, और ऐसे जटका देके ऐसे अभ्यास ना कीजेगा, जटका देना हमारा काम नहीं है, मैंने आपको जैसे बताया, सास लेते हुए उपच्छत की तरफ देखना है, और सास छोड़ते हुए अपनी नाभी को कॉंट्राक करना है, और पूरी की पूरी लोवर बैक को अंदर की तरफ ऐसे पुश करना है, और इस तरीके से अभ्यास करना है, जटका देके अभ्यास करेंगे, तो काम भिगड जाएगा, और फिर यह अभ्यास करने के बाद, अपने दोनों पैर की एडियों को एक दूसरे से दूर करें, अंगुठों को जोडें एक दूसरे के साथ, और फिर यहीं पर दोनों घुटनों के बीच में इतना ही फासला रहने दे, और अपने बील के ऊपर ऐसे रख दे, और दोनों हाथों को ऐसे स्ट्रेच करें, ऐसे सामने की तरफ जितना स्ट्रेच कर सकते हैं, और फिर उसके बाद धीर अपनी चेस्ट को और अपने हेड को इस तरीके से फोर हेड को ड्रॉप कर दे, कम से कम एक से दो मिनट यहीं पर हेड इससे क्या होगा, कि आपकी पूरी की पूरी रेड की हटी आगे की तरफ खीच रही है, कंधे आगे की तरफ खीच रहे हैं, तो बहुत अच्छा एक लेंदिनिंग इफेक्ट आपको महसूस होगा, और जब आप हेड ड्रॉप करेंगे, तो ब्लड सर्कुलेशन हेड की तर कर यानि की प्रॉन पूजीशन पर करेंगे, अब इस अभ्यास को करने के लिए पेट के बल आराम से लेड गए हैं, चेस्ट को आराम से मैट पर ड्रॉप कर दिया, और दोनों हाथों को ऐसे टी की पूजीशन पर लेके आईए, और दोनों पैरों को भी इस तरीके से स्टा बिच बनाते हैं न, लेफ्ट और राइट एक दुसरे के ऊपर, तो अपने लेफ्ट पाम के ऊपर राइट पाम को हमने ऐसे रख दिया, दोनों पैरों की बीच में फासला जरूर रखिएगा, और फिर उसके बाद क्या किया, सास लेते हुए धीरे धीरे राइट हधेली ज जा रही है छट की तरफ और पूरा ऐसे घूमते हुए अब मेरी चेस्ट जो है, वो सीलिंग की तरफ चली गई और चेहरा सीलिंग की तरफ ऐसे, पूरा का पूरा स्पाइनल कौड कैसे ट्विस्टेड है, गर्दन और कंधे किस तरीके से ट्विस्टेड इसको फील करें, और सास छोड़ते हुए वापस से अपने लेफ्ट पाम को राइट पाम के उपर ड्रॉप कर दिया। सास लिया, सासों को रोका, 5, 4, 3, 2, 1 और सास छोड़ते हुए वापस से तुन्हों हातों को एक दूसरे के साथ जोड़ दिया। एक बार और, अगर आप सासे नॉर्मल लेना चाहते वो भी करें, सासे नॉर्मल लें सिर्फ हातों को उठाएं, लेकिन जब आप किसी अभ्यास को सास लेना, रोकना, छोड़ने के साथ करते हैं, तो इसका इफेक्ट बहुत ही अच्छा आपके ब्रेन पर भी होता है, और फि जैसे मैंने अभी थी टाइम से अभ्यास किया, इनहलेशन के साथ हाथों को अलग किया, रिटेन किया सासों को, जब पॉशर को रोका, और फिर सासे छोड़ते हुए वापस से आ गए, तो अब यही अभ्यास हम तीन बार लेफ्ट साइड करेंगे, फिर से ऐसे स्टार बनक हाया, और पूरा ट्विस्ट करते हुए ऐसे घूंग गए, ऐसे, आप देख रहें, यह ट्विस्टिंग का इफेक्ट ही है, जो आपकी इम्म्यूनिटी बूस्ट करेगा, नौवस सिस्टम जो है, उसको स्ट्रेंदन करेगा, बलड सर्कुलेशन इंप्रूव करेगा, और स सांस छोड़ते हुए दोनों पार्म्स को फिर से एक दूसरे के उपर रख दिया, ऐसे, फिर से दो बार और, इनहेल, सांस लिया, सांसों को रोका, पॉस्टर को होल्ड किया, दोनों पैरों को मत उठा लीजिएगा, फाइफ, फोर, फ्री, टू, वान, देन जॉइन बोथ पार्म्स टूगेदर, इस तरीके से एक बार और, सांस ले लें, दोनों पैरों को मैट पर ही रखें, और पूरा जो ट्विस्टिंग इफेक्ट, लोबर बैक पर कितना अच्छा रहा है, पूरी की पूरी पेट पर, और स्पाइनल कॉर्ड कैसे ऑपोजिट ट्विस्ट और एल्बो को बाहर ऐसे रखा, और चहरे को किसी भी साइट टर्न करके पेट के बाल लेट गए, नॉर्मल ब्रीधिंग करेंगे, कम से कम 2-3 मिनट के लिए, अब यह अभियास करके आपने खुद इफेक्ट देखा होगा, अपने पूरे गर्दन कंधों और पूरे के पू इफेक्ट आ गया, सर्वाइकल रीजन और आपके फोरेसिक रीजन पर इसका इफेक्ट आ गया, लंबर रीजन पर इफेक्ट आ गया, बेसिकली अपर बैक पर, अब ज़रा लोवर बैक पर काम करते हैं, लोवर बैक का भी इफेक्ट इतना ही जादा बेहतरीन होगा और बे आपके अपर बॉड़ी का वेट आपके एलबो और आपके बाज़ों पर है पाम्स को ऐसे मैट पर रखा है दोनों पैरों को अब एक दूसरे के साथ ऐसे जोड़ ले इस तरीके से और अब अपने राइट पैर को उठाएं राइट पैर को घुटने से मोड़े और फिर धीरे से अपने राइट पैर के पंजे को लेफ्ट घुटने के दूसरी तरफ रखे और ऐसे इस तरीके से छट की तरफ देखे ऐसे और फिर उसके बाद वापस से राइट पैर को मैट पर उसी जगहा पे रख दे जहां से उठाया था फिर से सांस लिया और सांसों को रोका छट क तरफ देख रहे हैं 5 4 3 2 1 और फिर उसके बाद सास को छोड़ दिया ऐसे नॉर्मल ब्रीधिंग के साथ और अगर ऐसा है ना कि आपका जो पैर का पंजा है वो ऐसे मैट पर ऐसे ड्रॉप ना कर पाएं तो कोई बात नहीं जहां तक हो सके अगर ऐसे भी उट उटके रहता है तो ऐसे होल्ड कर लें और फिर उसके बाद नॉर्मल ब्रीधिंग के साथ करें चाहे ब्रीधिंग के साथ करें मैं हमेशा रिकमेंड करती हूँ शुरू-शुरू के जो अभ्यास ही है जो बिगनर्स है वो नॉर्मल ब्रीधिंग के साथ करें लेकिन कुछ दिन जब आपका अभ्यास करते करते हो जाए तो कोशिश करें अपने अभ्यासों को सासों के साथ सिंक्रनाइज करके अभ्यास करें फिर से अब दूसरी तरफ राइट को कर लिया अब लेफ्ट की तरफ अब लेफ्ट पैर के पंजे को उठाया घुटने से मोडा और दूसरी तरफ ऐसे ड्रॉप कर दिया और छट की तरफ देख रहे हैं ऐसे और फिर उसके बाद वापस से लेफ्ट को ड्रॉप कर दें इन्हेल लेफ्ट साइड और रिटेन यूर ब्रेथ होल्ड करें 5, 4, 3, 2, 1 और वापस से अपने पैर को ड्रॉप कर दें फिर से एक बार और सास ले रोके सासों को और सास को छोड़ दे और फिर रेस्ट करेंगे फिर से क्रोकोडाइल पोज में इस तरीके से अब हम अगले आसन का अभ्यास पीच के बल लेट कर करेंगे चाहे तो left pair को ऐस तरीके से घुटने से बोड़ा, right palm को right thigh के उपर रख दिया और धीरे धीरे अपने left pair को ऐसे सीधा कर रहे हैं, सास लिया और सास छोड़ते हुए 5, 4, 3, 2, 1 और फिर उसके बाद head को drop कर दे और अपने pair को भी drop कर दे अब जो लोग अपने इस तरीके से पैर एसे फसा लिया, सास लिया और सास शोड़ते हुए इस तरीके से head को ले जाए अगर जादा देर तक नहीं रोख सकते normal breathing के साथ और फिर उसके बाद head को ऐसे drop कर दे तो इन सभी अभ्यासों को 3 बार, 5 बार, 7 बार, right और left दोनों तरफ करें आप अपने पैरों को ऐसे सीधा कर लिया, आप दोनों पैरों को घुटनों से मोड़े और अपनी ठाई को बैली की तरफ लेके आएं, दोनों हाथ की उंगलियों को ऐसे फसाएं और इसको अपने पैरों के ऊपर रख दे और धीरे धीरे अपनी spinal cord को इस तरीके से मसाज करेंगे, ऐसे पवन मुक्तासन में लेटे हुए जूला जूलेंगे, ताकि अभी हमने जो सारे अभ्यास किये हैं, जिससे spinal cord पर जो भी खिचा हुआ, lower back पर जो भी खिचा हुआ, उन सब उको counter किया जा सके, तो इस तरीके से लेटे हुए जूला जूलेंगे, पवन मुक्तासन में लेटे हुए, इसे पूरी spinal cord को मसाज मिलेगी और nervous system strengthen होगा, पेट पर दबाओ पड़ रहा है, ऐसे, और अब rest करे शावासन में लेटे हुए, दोनों पेरों को सीधा कर दिया, और शावासन में कम से कम पास से दस मिनट लेटे हुए नॉर्मल ब्रीधिंग करें, बॉड़ी को रिलाक्स हो जाने दे, दोस्तों अगर आप मेरी निगरानी में रहके योग का अभ्यास करना चाहते हैं, तो आ इन क्लासस में आपको सीखने के लिए क्या मिलेगा? इन क्लासस में आपको हर दिन अलग-अलग तरीके के योगासन, प्रानयाम सिखाए जाएंगे, step by step, basic से, meditation किस तरीके से करते हैं, योगिक क्रियाएं किस तरीके से करते हैं, आपको डाइट के बारे में भी गाइड किया meditation, योगिक क्रियाएं, हर एक चीज आप अच्छी तरीके से समझे और सीखें, और आपकी overall health जो है वो improve हो सकें, अगर आप beginner हैं, तो घबराये नहीं, हर एक practice को मैं बहुत आसान तरीके से बताती हूँ, उनको modify करके बताती हूँ, अगर आप already योग का अभ्यास करते हैं, त hypertension, high blood pressure, conceive नहीं कर पा रहे हैं, PCOD, PCOS की समस्या, periods बहुत irregular रहते हैं, रात में नीद नाने की समस्या, अत्याथिक stress, anxiety, depression की समस्या, ये classes आपके लिए highly beneficial हैं, अगर आप इन classes को Zoom के माधियम से नहीं जॉइन कर सकते हैं, तो आप जॉइन कर सकते हैं, मेरे द्वारा develop किये जो की बहुत ही जादा beginner friendly है, step by step इसमें आपको आसन, प्रानायाम, meditation सीखने के लिए मिलेगा, और आपके साथ flexibility होती हैं कि आप किसी भी वक्त, किसी भी जगा और कितनी भी बार इन videos को play करके अपनी practice कर सकते हैं, इन courses और इन classes के बारे में अगर आपको और जानकारी तो मेरी जो ये website है www.yogavidshahida.com, आप इस website पर visit कर लें, वहां से registration कर लें, या के फिर आप इस number पर एक WhatsApp कर दें, ताकि आपको class के बारे में सारी की सारी details मिल जाएं, मुझे बहुत खुशी होगी और मैं बहुत excited हूँ, आप सभी के साथ अपनी classes के माधियम से जुडने के लिए, तो देखा आपने step by step मैंने कितनी आसानी से इन अभ्यासों को करना आपको बताया, समझाया, सिखाया, पूरी कोशिश की, आशा करती हूँ, मेरी जो ये कोशिश है, आपको बहुत पसंद आई होगी, अब आप इन अभ्यासों को खुद भी कर सकेंगे, और अपने घर वालों को भी motivate करेंगे, कि वो भी योग का अभ्यास करें, अगर आप चाहते हैं कि आपके suggest किये हुए किसी topic पे, मैं future में वीडियो बनाऊं, तो मुझे बेहद हुशी होगी, नीचे comment करके बताये कि कौन से topic पर आप अगली वीडियो देखना चाहते हैं, आप सभी अपना खूब खयाल रखें, और एक बार और request कर रही हूँ कि जाने से पहले channel को जरूर subscribe करके जाए, क्योंकि इससे मुझे बहुत ही जादा motivation बलता है, ये वीडियो अगर पसंद आई हो, तो इस वीडियो को भी like कर दीजेगा, और अगर आपको ऐसा लगता है कि इस वीड पेन, शोल्डर पेन, या कंधो का दर्द रहता है, गर्दन का दर्द रहता है, तो इस वीडियो को उन दोस्तों तक जरूर शेयर कीजेगा, आप सभी अपना खूब खयाल रखें, खूब इसी तरीके से महनत करते रहें, योग का अभियास करते रहें, अगली वीडियो में फिर से बहुत जल्दी आप सभी से मिलोगी, नमस्ते